प्यारे बच्चों, आप में से बहुत सारे बच्चों के फोन मैसेज थे कि सर उत्तर प्रदेश के लिए कट ऑफ बता दीजिए। तो एक चीज आपको याद दिलाएं बच्चों, हमने कट ऑफ बताया था neet के रिजल्ट के पहले, और जो लोअर रैंक का कट ऑफ बताया था वो बताया था 592 597, 20,000 रैंक, 17,000 से 20,000, और एग्जैक्टली 598 पर 20,000 रैंक आई है। एक नंबर का डिफरेंस है। जब मैंने ये वीडियो डाला था तो आप में से बहुत सारे बच्चों ने डिसलाइक किया था, कितनी ऊपर मेरिट कैसे जाएगी। मैंने बच्चों से बात की थी, बायो का पेपर देखा था, बच्चों ने जितना स्कोर किया था बेटा उस आधार पे हमने प्रेडिक्ट किया था। और फिर मैंने ये भी एक वीडियो डाला था कि भगवान करे मेरिट और लो जाए और बहुत सारे बच्चों को गवर्नमेंट सीट मिल जाए। प्रेडिक्शन बच्चों इसलिए नहीं होता आपको खुश करने के लिए, जो एनालिसिस होती है वो करीब सच्चाई के कितना करीब है उसमें ये देखा जाता है। पिछली बार जनरल में 607 नंबर पे मिला था, रैंक थी 16,646। EWS में 606 पे मिला था, रैंक थी 16,994। OBC में 605 पे मिला था, रैंक थी 17,483। SC में 453 पे मिली थी और रैंक था 1,28,562 और ST में 284 मार्क्स तक मिला था। इस बार बच्चों सीटें बढ़ी हैं, स्टेट में भी और ऑल इंडिया में भी, और 4-5 नंबर मेरिट भी लो गई है। इसलिए बच्चों 2021 में वो बच्चे इंतजार कर सकते हैं जनरल में जिनकी रैंक 20,000 के आसपास है और नंबर है 598, 599। EWS में बच्चों 20,500 तक वेट कर सकते हैं जिनकी रैंक नंबर है 597, 598, और OBC में बच्चों 21,000 रैंक तक वेट कर सकते हैं जिनकी रैंक नंबर है 596, और SC category में 440 तक और ST category में 265 नंबर वाले बच्चे वेट कर सकते हैं। प्यारे बच्चों फिर से बता दें, एक प्रेडिक्शन है, इसमें एक दो नंबर का वेरिएशन हो सकता है, एक दो नंबर आगे या एक दो नंबर पीछे। Thank you so much बच्चों फॉर वाचिंग the video. ये सिर्फ एक प्रेडिक्शन है, इससे परेशान मत होइएगा। रियल चीज तो तब पता चलेगी जब काउंसलिंग होगी। Thank you so much.